नमस्कार नमस्कार नमस्कार, आप सब लोगों का तहे दिल से स्वागत है मेरे इस खास प्रोग्राम में, जिसमें मैं बातें करता हूं पुरानी और नई बॉलीवुड की, हॉलीवुड की, टॉलीवुड की फिल्मों से जुड़े हुए कुछ खास फैक्ट्स और उनके रिव्यूज के बारे में। जी हाँ, 2017 में रिलीज हुई फिल्म जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं, जिसका नाम है Ittefaq. तो चलिए जानते हैं इस फिल्म से जुड़े हुए कुछ खास फैक्ट्स और उनके रिव्यूज के बारे में। यदि आप हमारे साथ इस चैनल में पहली बार जुड़ रहे हैं तो कृपया करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर करते रहिए। आने वाले समय में तमाम वीडियो आती रहेंगी और अगर आप इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के आखिरी तक जुड़े रहिए। मैं आपको बताऊंगा कि आप इस फिल्म को अभी कहाँ देख सकते हैं। Ittefaq 2017 में आई भारतीय हिंदी भाषा की नव नॉयर रहस्य थ्रिलर फिल्म है, जिसका निर्देशन उभय चोपड़ा ने किया है। चोपड़ा ने लिखा Shreyas Jain और निखिल मल्होत्रा और बी आर स्टूडियोज के तहत Renu Ravi Chopra के साथ मिलकर रेड चिलीज एंटरटेनमेंट के तहत Gauri Khan और शाहरुख खान द्वारा निर्मित और धर्मा प्रोडक्शन के तहत हीरो यश जौहर और Karan Johar द्वारा निर्मित है। सन 1969 में आई फिल्म से प्रेरित होकर, जिसे यश चोपड़ा ने निर्देशित किया था और उसको फिल्म में Akshaye Khanna, Sidharth Malhotra और Sonakshi Sinha ने अभिनय किया था। और इसमें एक राशोमोन प्रभाव कहानी कहने की शैली है। ये फिल्म 3 नवंबर 2017 को रिलीज हुई थी, जिसने अपने बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन किया और समीक्षकों को और दर्शकों से सकारात्मक समीक्षा प्राप्त की। निर्देशन, लेखन और प्रदर्शन के लिए प्रशंसा के साथ इस फिल्म को डायरेक्ट किया गया था अभय चोपड़ा के द्वारा, लिखा गया था अभय चोपड़ा के द्वारा, Shreyas Jain के द्वारा, निखिल मल्होत्रा। Screenplay किया गया था अभय चोपड़ा, बेस्ड थी Ittefaq बाय यश चोपड़ा। प्रोड्यूस किए गए थे हीरू यश जौहर के द्वारा, Gauri Khan, शाहरुख खान, Renu Ravi Chopra, Karan Johar, Apoorva Mehta के द्वारा इसको प्रोड्यूस किया गया था। और Starring में आए थे Akshaye Khanna, Sidharth Malhotra, Sonakshi Sinha. सिनेमेटोग्राफी की गई थी माइकल ल्यूका एंड एडिट किया गया था नितिन बैद। और म्यूजिक किया गया था इसका बैकग्राउंड स्कोर बीटी यानी कि थीम सॉन्ग कंपोजर थे इसके तनिष्क बागची। प्रोडक्शन कंपनी रही इसकी Red Chillies, B R Studios and Dharma Productions. Distribute किया गया था इसको ए ए फिल्म्स के द्वारा रिलीज किया गया था इसको 3 नवंबर 2017 और इसको डिस्ट्रीब्यूट किया गया था एक और प्रोडक्शन के द्वारा जो कि है यशराज फिल्म्स। इसका रनिंग टाइम रहा दोस्तों 105 मिनट और इसको जो रिलीज किया गया था 3 नवंबर 2017 को पूरे भारतवर्ष में हिंदी भाषा में। 30 करोड़ की लागत थी इस फिल्म की और इसने 60 करोड़ के आसपास कमा लिए थे अप्रोक्सीमेटली। चलिए अब बात करते हैं इस फिल्म में जो किरदार हमें नजर आने वाले हैं उनका नाम क्या क्या रहा। देव वर्मा के रूप में अक्षय देव वर्मा के रूप में Akshaye Khanna, विक्रम सेठी के रूप में Sidharth Malhotra, Sonakshi Sinha माया सिन्हा के रूप में, चिराग के रूप में पावेल गुलाटी, मीरा वर्मा के रूप में मंदिरा बेदी, समीर शर्मा शेखर सिन्हा के रूप में। और इस प्रकार से इस फिल्म के ये कुछ महत्वपूर्ण किरदार रहे जो हम आपके सामने पेश कर चुके हैं। अब चलिए बात करते हैं इसकी स्टोरी से जुड़े हुए कुछ रिव्यू के बारे में।
विक्रम सेठी भारतीय मूल के एक प्रशंसित ब्रिटिश लेखक हैं। मुंबई में अपनी तीसरी किताब के लॉन्च पर वह अपनी प्रकाशक पत्नी कैथरीन को उनके होटल के कमरे में मृत पाता है। पुलिस को उस पर शक है तो वह कार से फरार हो जाता है। जैसे ही पुलिस पीछा करती है उसकी कार पलट जाती है और वह घायल होकर भाग जाता है। पास के अपार्टमेंट में आश्रय लेता है माया यानी Sonakshi Sinha, एक युवा गृहिणी जो वहां रहती है, बाहर एक पुलिस की गाड़ी को स्पॉट करती है और मदद के लिए वहां दौड़ती है। पुलिस विक्रम को उसके वकील पति शेखर के शव के बगल में ढूंढती है जिसकी हत्या कर दी गई है। उन्हें कचरे में जली हुई तस्वीरें भी मिलती हैं। दोहरे हत्याकांड की जांच कर रहे अधिकारी देव वर्मा यानी Akshaye Khanna विक्रम और माया से पूछताछ करते हैं। विक्रम के हिसाब से वह पुलिस से इसलिए फरार हो गया क्योंकि उसे डर था कि उसकी पत्नी की हत्या के लिए उसे फंसाया जाएगा। उन्होंने माया को अपने दरवाजे पर पाया और मदद मांगी। उन्होंने कहा कि उनकी पत्नी पुस्तक लॉन्च में शामिल नहीं हुई क्योंकि वह अस्वस्थ थी और उन्होंने दिल की बीमारी के लिए दवाएं ली थी। विक्रम ने माया के फ्लैट में घुसकर कहा कि उसने उसे बहलाने का प्रयास किया है। माया ने चिराग का परिचय दिया जो अपने घर में रहकर यह कहकर घुस गया था कि वह उसका पति है। जब विक्रम ने उस अपने पीसी पर एक वॉलपेपर फोटो देखी और महसूस किया कि चिराग माया का पति नहीं है, तो चिराग ने उस पर मोमबत्ती धारी प्रहार किया और विक्रम होश खो बैठा। जागने पर उन्हें शेखर का शव बगल में मिला। हिरासत में रहते हुए विक्रम को अपना जूता हटाते हुए दिखाया गया था, जैसे कि उसका पैर में दर्द हो और जूता उसे पिंच कर रहा है। माया के हिसाब से उसके दरवाजे पर एक विक्रम घायल मिला और जिसने मदद मांग ली। उसने उसे केवल इस खबर से पता लगाने के लिए अंदर जाने दिया कि पुलिस उसकी पत्नी की हत्या के लिए उसकी तलाश कर रही है। विक्रम ने एक चाकू निकाल लिया और उसे काबू कर लिया और शेखर के डेस्क पर दस्तावेजों की तलाश शुरू कर दी। जब उसने चिराग को दूर किया, उसके साथ उसने विवाहेतर संबंध होने की बात कबूली। आधी रात के करीब उसका पति लौट आया और उसे विक्रम से मुक्त कराने के लिए संघर्ष करने लगा। माया मदद के लिए बाहर एक पुलिस वाहन के पास पहुंचती है। लौटते समय तक विक्रम ने अपने पति की हत्या मोमबत्ती धारी से कर दी थी। इस बीच पुलिस को पता चला कि वह संध्या नाम की गैंग रेप पीड़िता ने हाल ही में खुदकुशी कर ली थी, क्योंकि विक्रम ने उस घटना के बारे में अपनी तीसरी किताब लिखी थी और अपनी तीसरी पुस्तक को असफल होने से रोकने की उम्मीद है। उन्होंने अपनी ही पहचान लीक कर दी।
जिससे बवाल मच गया। कैथरीन के शरीर की जांच से पता चला कि उसकी मौत दिल का दौरा पड़ने से हुई थी। फोरेंसिक टीम देव को सूचित करती है कि शेखर पर किसी ने सिर पर हमला किया था, जो कम से कम छह फीट लंबा था। पुलिस को उसकी हाइट छह फुट एक इंच है। हालांकि पता चलता है कि जली हुई तस्वीरें माया और चिराग की थी, जो करीब छह फीट ऊंची थी। ये तस्वीरें शेखर द्वारा किराए पर लिए गए एक जासूस ने ली थी। पुलिस अंततः यह निष्कर्ष निकालती है कि विक्रम का खाता सच है और माया और चिराग ने शेखर की हत्या कर दी थी, जब उसने तस्वीरों के साथ उनका सामना किया था। उसके अलावा शेखर की मौत के वक्त उसके जूतों पर कोई कीचड़ नहीं था। रात 11 बजे बारिश हुई थी और सड़कों पर कीचड़। विक्रम ने कहा कि शेखर साढ़े सात बजे घर आया था, इसलिए उसका खाता सच माना गया, जबकि माया ने पति के 12 बजे घर लौटने के खाते को परिणाम के रूप में झूठा करार दिया था। विक्रम को निर्दोष समझा जाता है और हिरासत में रिहा कर दिया गया था और वह अपनी पत्नी के शरीर का निर्माण करता है और माया और चिराग को गिरफ्तार कर लिया जाता है। घर पर देव विक्रम की दूसरी किताब पढ़ रहा है जब उसकी पत्नी मीरा खराब हो जाती है, यानी मंदिरा बेदी की नायक ड्रग ओवरडोज से मर जाता है। देव फोरेंसिक डॉक्टर के पास यह जांचने के लिए दौड़ता है कि विक्रम की पत्नी उसके अपने दिल के लिए जो दवा ले रही थी उसके ओवरडोज से मर सकती थी या नहीं। उन्हें पता चलता है कि कैप्सूल के साथ छेड़छाड़ की गई थी और खुराक को सामान्य से 3 गुना अधिक बनाया गया था, जिसके कारण कैथरीन को घातक दिल का दौरा पड़ा था। देव विक्रम को फोन करता है, जबकि बाद में वापस लंदन के लिए एक उड़ान पकड़ने वाला है। फोन पर विक्रम कैथरीन और शेखर की हत्या करने की बात कबूल करता है। उसने कैथरीन को इसलिए मार डाला क्योंकि वह संध्या की आत्महत्या के लिए उस पर आरोप लगाने की धमकी दे रही थी। शेखर उनके खिलाफ मामला दर्ज कराने के लिए उनके साथ काम करने वाला वकील था। वह मामले की कानून कानूनी दस्तावेजों को नष्ट करने के लिए शेखर के लिए घर भाग गया। जब माया मदद मांगने के लिए बाहर गई तो उसने अपने पति की हत्या कर दी और अपने प्रेमी के साथ तस्वीरों के आर पार ठोकर मार दी। उसने उन्होंने अधिकांश यानी आंशिक रूप से जला दिया और कचरे में फेंक दिया गया। पुलिस ने अभद्रता से जलाया और फेंक दिया गया, फिर पाकर सजा मिली और व्यभिचारी तस्वीरें पुलिस को धोखा देने के लिए एक ठोस कहानी बनाना, जो फिर पूछताछ में शक जताता है कि माया, क्या ये माया है। चिराग के साथ मिलकर उसने अपना अफेयर छिपाने के लिए अपने पति शेखर की हत्या को अंजाम दिया था। उन्होंने अपने साथ शेखर के मटमैले जूते भी स्विच किए। वह देव को बताता है कि उसने पहले ही अपनी पत्नी के शरीर का अंतिम संस्कार कर दिया है। इस प्रकार कोई सबूत नहीं बचा है। देव विक्रम को पकड़ने और उसे सजा देने का फैसला करता है। उसे ही अब भले ही उसे ऐसा करने के लिए एक अवैध कार्रवाई करनी पड़े। हालांकि विक्रम अपनी उड़ान पर लंदन के लिए रवाना हो जाता है, क्योंकि देव असहाय रूप से देखता है। इस प्रकार से कहानी भी अपने अंजाम तक पहुंच जाती है। दोस्तों, अगर आप इस फिल्म को अच्छी तरह से देखना चाहते हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूं ये फिल्म अभी अवेलेबल है नेटफ्लिक्स पर। आप चाहें तो वहां से भी इस फिल्म को देख सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको हमारा ये रिव्यू बेहद पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, वीडियो को शेयर करते रहिए। आने वाले समय में ऐसी तमाम वीडियोज आती रहेंगी। तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए। आने वाले वीडियो में किसी नई फिल्म के साथ दोबारा मुलाकात होती है। तब तक के लिए जय हिंद।